हेलो एब्रीवन वेलकम अगें टू लन प्रेदेतिमन तो आज हम पढ़ने वाले हैं राजिस्थान के लोक वादियंत्र ठीक है बहुत ही इंपोर्टेंट है ये और हम लोग ने नाम तो सुने ही हैं जहां मैंने आपको बताया था कि रावण हत्ता एक वादियंत्र होता है ज चार भागों में बाठते हैं एक तो ततवादियंत्र दूसरे सुसिर वादियंत्र तीसरे अवनद्ध वादियंत्र और चौते गहन वादियंत्र तो सबसे पहले जानेंगे कि ये क्या होते हैं तो दिखिए ततवादियंत्र क्या होते हैं जिन में तार लगा होता है ठीक है तो इसमें जो है जन्तरवादियंतर आजाएगा, सारंगी, इकतारा, रावनहत्ता, कामायचा, भपंग, तंदूरा, रवाव, यह सबी जुए वो ततवादियंतर में आजाएंगे, जिन वादियंत्रों में तारों के द्वारा स्वरों की उत्पत्ती होती है उन्हें तत्वादियंत्र कहा जाता है नेक्ट देखिये सुसिरवादियंत्र। बांसुरी, पूंगी, मशक, बांकिया, ये सभी सुसिर वादियंत्रों में आ जाएंगे, क्योंकि इन्हें हम फूंक मार कर प्रियोग में लेते हैं. थर्ड देखिए, अवनद्वादियंत्र, चमडे से बनने वाले वादियंत्र क्या कहलाते हैं? अवनद्वादियंत्र कहलाते हैं, जिन वादियंत्रों को पस्वों की खाल से बनाया जाता है, तो उन वादियंत्रों को अवनद्वादियंत्र कहेंगे. तो इसमें जो है पस्वों की खाल से जो है बनाये जाते हैं धोल बनता है धोलक बनता है और चंग जो है वह बनता है डमरू भी बनता है धपली बनती है धप बनता है ठीक है तो ये सबी किसमें आ जाएंगे अवनदवाद यंत्र यहां पर पस्वों की खाल का प्रियोग किया गया है फूर्थ नंबर पर है घन वादियंत्र तो घन का मतलब होता है धातू यानि कि यहां पर जिन यंत्रों में हमें धातू मिलेगी ठीक है जिन वादियंत्रों को धातू से बनाया गया है तो उन्हें घन वादियंत्र कहेंगे जिन में चोट या आघात करने से जो है वो स खड़ताल होता है, जो आपस में चोट करके ही वो बजाया जाता है, मंजीरा होता है, और थाली होती है, जालर होती है, रमजोल होती है, ठीक है, घंटा जो है, आपने देखा है का वो भी घुंगरू जो होते हैं, तो ये सबी जो हैं, किस से बने होते हैं, धातू से बने होते हैं जिनमें चोड़ करने से ही स्वर उत्पन होता है तो यहां चार वादियंतरों को आप ध्यान में रखें क्योंकि इस चेप्टर में से केवल यही पूछा जाता है कि जैसे की example के लिए कि चिकारा वादियंतर जो है वह है कैसा वादियंतर है ततवादियंतर है सुसिर वादियंत्र है अवनद वादियंत्र है या घन वादियंत्र है बस यही कुशन जो है यहां से निकलता है तो वह है ततवादियंत्र है ठीक है तो यही आपको ध्यान में रखना है और जनजातियों के चैप्टर में हम लोग यह पढ़ेंगे कि कौन सी जनजाती कौन से वादियंत्र का प्रियोग करती है तो सबसे पहले देखिए ततवादियंत्र तो सबसे फस्ट नमबर पर क्या है सारंगी सारंगी जो है ततवादियंत्र में सबसे ज़्यादा उपर होती है यानि सबसे सर्वसेज्ट है सारंगी इसमें 27 तार लगे होते हैं सरवादिक तार ज और कैर की लकडी से बना होता है, कुल इसमें 27 तार होते हैं, एक्जाम में कई बार पूछा गया है कि सारंगी में कितने तार लगे होते हैं, लंगा जाती के गायकों द्वारा इसे बजाया जाता है, और लंगा जाती हमने बात कर ली थी, जैसल मेर, बाड मेर, बीका ने, यह के सहारे से सारंगी को बजाया जाता है तो गज यानि कि वो जो लंबी सी इस तरीके की होती है अभी मैं आपको दिखा दूँगी तो तार जो है वो बकरे की आत का बना होता है और गज में घोडे की पूच के बाल प्रियोग में लाए जाते हैं तो यहां पर बिल्कुल कन्फ से बना होता है गज कई प्रकार की सारंगियां हैं जैसे सिंधी सारंगी जो कि पक्षमी राजिस्थान में पेसे वर्थ लंगा जाती द्वारा बजाई जाती है जड़ी की सारंगी प्यालेदार सारंगी इसे कौन बजाते हैं जैसल मेर के मांगडियार द्वारा इसे बजा ठीक है 27 तारों से बना होता है सारंगी जोग या सारंगी ये अलवर और भरतपुर के भरतरी जोगियों के द्वारा बजाई जाती है गुजरातन चारंगी जो है ये लंगा जाती वाले ही बजाते हैं धानी सारंगी निहाल दे की कथा सुनने वाले जोगी बजाते हैं अलांक देखिए यहाँ पर आप क्या याद रखेंगे एक तो सारंगी क्या है एक ततवादी अंत्र है ठीक है दूसरा सारंगी जो है वो रोहिडा या कैर की लकडी से बना होता है तीसरी बात इसमें कुल 27 तार होते हैं और लंगा जाती के गाय को द्वारा इसे बजाया जाता है वि नेक्स्ट देखिए ततवाद्यंत्रों में ही है इक तारा इक तारा इसमें भी तार का प्रयोग होता है तो इसलिए यह भी ततवाद्यंत्र की श्रेणी में आ जाएगा ज्यादा तर साधू सन्यासी जो है इसको बजाते हैं तो हम देखते हैं यदि आप पोस्टर देखते हैं मिरा बाई का, तो मिरा बाई के एक हाथ में एक तारा जो है वो आपको नजर आएगा गोल तुमबे में बास की डंडी पसा कर इसे बजाया जाता है, नेच्ट देखिए रावन हत्ता तो आपने कई बार जो है नाम सुना कि रावन हत्ता जो है पाभु जी के भोपे जो है जब वाचन करते हैं तो रावन हत्ता वाधियंत्र का प्रयोग करते हैं तो ये सबसे पुराना वाधियंत्र है सबसे प्रसिद्ध ततवाधियंत्र कौन सा है सारंगी और सबसे पुराना वाधियंत्र जो है ततवाधियंत्रों में कौन सा है रावन हत्ता ये आधे कटे नारियल के खोल पर बकरे का चमड़ा, गज पर घोड़े के बाल वा घुंगरू बंदे होते हैं, इसकी खास बात ये है, देखिए, कि इसमें एक साइड में घुंगरू बंदे होते हैं, पाबु जी के भोपे भड़ बाचन करते समय, रावण हत्ता वादियंत का प्रियोग करते हैं, तो यहां पर देखने की कोशिश करिए, हमने अभी रावण हत्ता वादियंतर की बात की, तो ये रहा देखिए, रावण हत्ता, ठीक है, और रावण हत्ता में जो हैं, वो नो तार लगे होते हैं, ठीक है, इसलिए तत्वादियंतर ये शेडी में आ ये क्या है ये गज है ठीक है गज की सहायता से इस पर इस तरीके से इसको बजाया जाता है ठीक है और बकरे की आत से जो है ये बना होता है और जो गज जो है वह किस से बना होता है घोडे की पूच की बाल से ठीक है ये ध्यान में रखियेगा लंगा जाती जो है सारंगी जो ह पड़ वाचन करते समय रावन हत्ता वादियंत्र बजाते हैं अगला देखें भपंग वादियंत्र तो ध्यान में रखना है कि एक तारा है रावन हत्ता है भपंग है ये सभी तत वादियंत्र की शेणी में आएंगे डमरू से मिलता जुलता वाद तुंबे से बना होता है ठ जहूर खा मेवाती, उमर फारुक मेवाती इसके मुख्य कलाकार हैं, यह आप ध्यान में रखें, ठीक है, कि भपंग जो है, वह है, कहां पर प्रसिद्ध है, अलवर में प्रसिद्ध है, तो यहां पर मैं आपको दिखा देती हूँ, भपंग जो है, वो देखिए, यह जो जनतरवादी अंतर, वीणा का प्रारंबिक रूप माना जाता है, जैसे वीणा होती है, उसी तरीके का जनतर होता है, इसमें 5-6 तार जो है उसका प्रियोक किया जाता है, यानि कहीं कहीं पर आप लोगों को 5 तार देखने को मिलेंगे, और यह नागोर, अजमेर ओर भील व गात ओंकी कथा बासते समय कका प्रियोग करते हैैं ठीक है यह तो कई बार Expam में पूछ लिया गया है कि देव नरायायन ची की पड़ किस वादी अंत्र का प्रियोग किया जाता है तो यहां पर देखिए जनतर वादियंत्र जो है किस तरीके का दिखाई दे रहा है आपको इसमें पांच है तार जो है वो लगे होते हैं, ठीक है? फिर देखिए कामायचा वादियंत्र तो अभी हम पढ़ रहे हैं ततवादियंत्र को जिनमें तारों का प्रियोग किया जाता है तो ये कैसा होता है सारंगी जैसा ही वादियंत्र होता है पक्षमी शेत्र के मांगडियार जाती द्वारा कामायचा वादियंत्र जो है इसका प्रियोग किया जाता है और इसमें लगभग जो है 16 तार जो है वो लगे होते हैं ठीक है इसके तीन भागों में इसको बाटते हैं कामायचा को आपने देखा होगा तो जो पहला भाग होता उसमें तीन तार जो हैं वो बने होते हैं उसके दूसरा भाग में नो तार जो हैं होते हैं और जो तीसरा भाग होता है उसमें तीन तार होते हैं तो इस तरीके से इसमें जो हैं 15-16 तार जो हैं वो लगे होते हैं इरानी वादियंत्र भी इसको कहा जाता है important line है पूछा जा सकता है exam में कि किस वाधियंत्र को इरानी वाधियंत्र कहा जाता है तो आप answer लिखेंगे कामायचा वाधियंत्र को इरानी वाधियंत्र कहा जाता है तो यहाँ पर देखिए कामायचा वाधियंत्र जो है यह आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसमें जो है कितने तार लगे होते हैं लगवग 16 तार तो इसमें लगे होते हैं ठीक है और ये जो है ये बिना गज के मांगडियार और लंगा जाती द्वारा बजाया जाता है ठीक है इसे सारंगी की जो है रानी भी कहा जाता है कामायचा वादियंत्र को और देखिए जो सा आकर खान थे उनको तो पदमच्री अवार्ड भी मिला था कामायचा वादियंत्र में नेक्स्ट देखें तंदूरा या तंबूरा वैनो और चौतारा तो ये एक ही नाम है चाहे तंदूरा वादियंत्र कहें चाहे चौतारा वादियंत्र कहें तो चोट आरा से तो ये समझ भे आ रहा है कि इसमें चार तारों का प्रियोग किया गया है ठीक है? तो ये तंदूरा ही है जिसमें तार लगे होते हैं कितने चार और कामण जाती के लोग जो हैं इसको बजाते हैं तानपुरा जैसा ये दिखाई देता हैं। उसके बाद अलवर भरतपुर यहां पर जोगी और मेव जो हैं वह बजाते हैं शिरोही पाली और उदैपुर में जो गरासिय जन जाती है किसे बजाती है चिकारा वादियंतर को बजाती है और ये एक तत वादियंतर है क्योंकि इसमें तीन तारों का प्रियोग किया जाता है चलिए नेक वहाँ पर इसे बजाते हैं, तो अलवर में आप देखेंगे, अलवर भरतपुर साइड में आपको मेव ही मिलेंगे, तो मेव के भाटों द्वारा रवाव बजाया जाता है, और ध्यान रखें कि इसमें चार तारों का प्रियोग किया जाता है, ठीके, कहीं पर आपको पांच तार जो हैं, वह भी लगे हुए मिल जाएंगे, तो इनको बजाने के लिए जो है, वो मिजराव का प्रियोग किया जाता है, ठीके, और इसका वादन जो है, जो नकवी जाती होती है, वो करती है, अगला देखें रवाजवादियंत्र, इसमें बारा तार लगे होते हैं, का रवाड के रावल और भाट जाती के लोग जो है, वो रवाज बजाते हैं, रमत लोक नाटे में भी इसे बजाया जाता है, ठीके, तो लोक नाटे की बात जो है, वो भी हम आगे करने वाले हैं, तो जो भी हमने अभी तक पढ़ा है कि जंतर वादियंत्र, रावन हत्ता, इ इसरे देखे गूजरी, रावण हधा जो वाधियंत्र है, उसे थोड़ा छोटा होता है गूजरी, इसमें पांच तार लगे होते हैं, ठीके और रावण हधा जिसमें हमने देखा 9 तार लगे होते हैं, इसका गज जो है वो अर्ध चंद्राकार होता है, उसके बाद देखिए सुरमंडल, सुरमंडल भील समुदायद्वारा दीपावली पर बजाय जाता है और प्राचिन काल में कोकिला भीर्णा जो है इसको कहा जाता था किसको सुरमंडल वादियंत्र को, तो यहाँ हमने ततवादियंत्र जो है, इनको अच्छे से देख लिया ह सबसे पहला कोश्यन आप लोग याद रखें कि यह ततवादी अंतर है या घनव्यादी अंतर है यह तो आप बिलकुल अंतर जो हैं वो ध्यान में रखेंगे सारंगी आर उसमें 27 तारों का प्रियोग किया जाता है। और यह भी पूछा जा सकता है कि जो पाबुजी की फड है उसका वादन किस वाधियंतर से किया जाता है। तो रावन हथा वाधियंदर का प्रियोग हम करते हैं। ऐसे आपके जो है एक्जाम में कुशन पूछा जाएगा नेक्स्ट देखिए सुसिर वादियंत्र तो सुसिर वादियंत्र क्या होते हैं ऐसे वादियंत्र जिनका प्रियोग जो है हम कैसे करते हैं हवा के द्वारा इनको बजा कर ठीक है? फूख मारकर या हवा के द्वारा इनको बजाया जाता है तो उन्हें कहते हैं सुसिरवादियंत्र जिसमें सबसे पहले देखी बांसुरी तो आपने देखा है स्री कृष्ण भगवान जो है वो फूख के द्वारा जो है वो बांसुरी बजाया करते थे इसमें साथ छेद जो है वो निकले होते हैं तो आपने बांसुरी तो देखी है लेकिन ध्यान नहीं दिया होगा कि कितने छेद होते हैं और जिन लोगों को इंटरस्ट है वो लोग ध्यान देते हैं कि कितने उसमें छेद निकले होते हैं प्रसिद वासुरी बादक जो हर प्रशाद चौरसियां है ठीक है यह जिहान में रखिएगा नेक्स्ट देखिए जो फूख से बजाया जाता है वाद्यंत्र वह है सहनाई सहनाई तो हर किसी ने देखी है इसे नफीरी भी कहा जाता है चिलम जैसा अकार इसका होता है कैसा चिलम जैसा और इसमें आठ छेद होते हैं बाद्शुरी में साथ होते हैं सहनाई में आठ होते हैं विवहा के अफसर पर सहनाई बजाई जाती है सहनाई जो है वह सीसम और सागवान की लकडी से बनी होती है और विस्मिल्ला खां जो हैं प्रमुक सहनाई वादक है तो आप लोगों को ये याद होगा कि विस्मिल्ला खां जो हैं वो सहनाई वादक है नेक्स्ट दिखिए बांकिया बांकिया जो है वह बिगुल के समान होता है तो जहां पर युद्ध भूमी में जाने के लिए या फिर युद्ध का जो ऐलान किया जाता था आपने देखा होगा मूवीज वगरा में तो वहां बिगुल जो है वह बजता था ठीक है यह पीतल से बना होता है अब आप ये मन समझेगा कि ये धातु का भी बना है तो इसी लिए इसे हम घन वादियंत्र के शेणी में गिनेंगे नहीं बांकिया जो है यह एक कैसा है सुशिर वादियंत्र है ठीक है क्योंकि इसे फूंक से बजाया जा रहा है सरगणों का खांदानी वादियं अंत्र है बांकिया ठीक है तो आप यहां पर देखिए कि बांकिया जो है वह कैसा होता है यह देखिए बांकिया तो आपको इसको देखकर ही याद आ गया होगा कि यह जब भी कोई राजा महराजा जो है वह आ रहे होते हैं तब आपने देखा होगा कि इस वादियंत्र का प्रयोग किया जाता है तो इसको कैसे बजाते हैं फूग के द्वारा बजाया जाता है ठीक है फिर देखिए नेक्स्ट है मशक वादियंत्र बक्री के चमडे से बना होता है ये और एक तरफ से हवा मार इसमें मारी जाती है दूसरी तरफ दो नालियों से हवा निकलती है तो यहां पर जो विशेश बात क्या है कि ये भी फूंग से बजाया जा रहा है, हाला कि ये चमडे से जो है वकरी के जो चमड़ा है उससे बना होता है, तो ये अवनदवादियंत्र नहीं है, ये क्या है, ये सुशिरवादियंत्र है, शिर्वन कुमार प्रमुक मशक वादक हैं, तो यहां पर देखिए मशक जो है आपने देखा होगा, मशक जो है वो इस तरीके का दिखाई देता है, बहुत अच्छे से आप लोग इसे ध्यान में रख लें, तो इसमें जो है, क्या लगा होता है, ये जो है मशक जमडे का एक थैला जैसा होता है, और इसके नीचे जो है वो पाइप जो है वह लगा देते हैं, ठीक है, और हवा से जो है भर कर मशक को कांख जो होती है न, वहां रखा जाता है, और मेवात में और जैपुर साइड में जो है मशक जो है वो बजाया जाता है फिर देखिए फूंक से बजाया जाने वाला वाधियंत्र है बीन या पूंगी तो सपेरे जो होते हैं वो साप को पकड़ने के लिए बीन बजाते हैं तो वह भी फूक से ही बजाई जाती है, छोटी लौकी के तुम्बे की बनी होती है और जादा तर काल बेलिये, काल बेलिये जो हैं वो मैंने आपको बताया था कि साप को पकड़ने वाली जाती है, तो काल बेलिया इसको बजाते हैं, नेक्स्ट दिखिए भूंगल, भूंगल वह किस से बनी होती है, यह पीतल की एक लंबी नली होती है, ठीक है, भूंगल पीतल की एक लंबी नली होती है, तो जो बांकिया होता है, उसके आकार की ही होती है और मेवाड में जो भाट हैं, वो इसको बजाते हैं, भवाई जाती का तो यह प्रमुक बादियंत्र है, इस से जब रन का आगाज होता है, तब इसे बजाया जाता है. Next देखें, सतारा. सितार नहीं, सतारा. बांसुरी, अल्गोजा और सेहनाई का जो मिश्र्श रूरी का जो मिश्रीत रूप है, वह सतारा कहलाता है. और लंगा जाती द्वारा ही यह है जो पक्षमी राजिस्थान है वहाँ पर बजाया जाता है ठीक है सतारा बाशुरी अलगोजा और सहनाई का जो है कैसा रूप है यह मिश्रित रूप है ठीक है अगला देखिए नड नड जो है कैर की एक मीटर लंबी प्राकर्तिक लकडी स बना होता है इसको भी फूंक से ही बजाया जाता है और इसके प्रमुकलाकार जो है वो करना भील है तो करना भील के बारे में कहा जाता है कि ये पहले डाकू थे और बाद में जो है संगीत की तरफ इनका जुकाव हुआ और उसकी वजए जो है इनकी बाद में जो है प्रेमिक सुर्णाई के मुक्य कलाकर पेपे खा मांगडियार है यानि मांगडियार जाती जो है वो सुर्णाई वादियंद्र का प्रियोग करती है और ये सुर्णाई कैसा वादियंद्र है? ये एक सुशिर वादियंद्र है फूंक से बजाने वाला उसके बद देखिए मोर जंग, मोर जंग होटों के बीच रख कर बजाया जाता है, ये देखिए ये है मोर जंग, ठीके, इसको कैसे बजाते हैं, इसको जो है वो होटों के बीच में रख कर जो है इस पर पूख मारी जाती है, फिर ये बजता है, ठीके, देखिए हमने यह जो है यह भी कैसा वादियंत्र है सुशिर वादियंत्र है ठीक है और उसके बाद जो है हमने मशक की बात की यह भी फूग के द्वारा बजाया जाता है और फिर हमने जो तत्वादियंत्र की बात की तो जिसमें रावण हता है इकतारा है सारंगी है ठीक है भपंग है कामा करना वादियंत्र ठीक है तो यहां पर देखिए यह क्या है करना वादियंत्र ठीक है तो करना वादियंत्र भी सुसिर वादियंत्र है और यह पीतल का बना होता है ठीक है यह ध्यान में रखता है लेकिन यह सुसिर वादियंत्र की शेड़ी में आएगा तो यह चीज आप ध् तो अवनद वादियंत्र कौन से होते हैं? तो ये मैंने आपको बताया था कि ऐसे वादियंत्र जिन में पसूँ की खाल जो है वो प्रयोग में लाई जाती है. ठीक है? तो जिसमें सबसे पहले है नौबत. नौबत जो की युद्ध के समय इसका प्रयोग किया जाता है. भैसे की खाल का इसमें प्रियोग करते हैं इस वादियंत्र को बनाने में चार फीट गहरे तक ये बना होता है और सबसे ज़्यादा कि ये जो है इतनी भेंकर आवाज इसमें से निकलती है ठीक है तो यहां हम यदि example movies का ले तो movie में हम देखते हैं राजा महराजा की जो फिल्म होती है वहां पर हम ये वाला वादियंत्र देखते हैं ठीक है जो की बहुत ज़्यादा भेंकर जो है आवाज इस वादियंत्र से निकलती है ताशा वादियंत्र तो ताशा वादियंत्र जिसकी मैंने बात की थी कि मुस्लिम समुदाय में ये प्रियोग होता है और जब ताजी निकाले जाते हैं उस समय तासा वादियंत्र का प्रयोग किया जाता है यह जो तासा वादियंत्र है यह मिट्टी या लोहे के चपेटे कटोरों पर बकरे की खाल मढ़कर बनाया जाता है ठीक है तो केवल इतना ही आप ध्यान में रखें यहां पर केवल मैंने यहां दो दो ल अलेक्डी पर पाषू की खाल मढकर वो बनाया जाता है धाएं हाथ की थापसे इसको बजाते हैं ठीक है तो आपने देखा होगा किस तरीके का होता है चंग वादियंत्र दिद्देगिए ये है चंग वादियंत। ठीक है तो इसे एक हाथ में लेकर और दूसरे हाथ से वो धपकी साहता से बजाया जाता है, ठीक है? उसके बाद देखें मरदंग, जो है वो पूरसोत्तम दासिस की प्रमुक कलाकार हैं और एक मुह को जो है नर और दूसरे मुह को नारी कहा जाता है, ठीक है, बरदंग जो होता है, उसमें एक मुह को नर और दूसरे मुह को क्या कहा जाता है, नारी कहा जाता है, जिस तरीके के धोलक होती है, उसी तरीके का होता है, मरदंग, ठीक है, तो इसको आप धोलक ही समझिए, फिर देखिए, धोसा, आम या फरास की लकडी पर भैसे की खाल मढ़कर इसको बनाया जाता है ठीक है धोसा वादियंत्र जो है इसको कैसे बनाया जाता है इसे आम या फरास की लकडी पर भैसे की खाल मढ़कर बनाया जाता है तो यहां पर हम अवनद वादियंत्र की बात कर रहे हैं जो की चमडे से मढ़कर बनाया जाते हैं, नेक्स्ट देखें, कुंडी, मिट्टी के छोटे बरतन के उपरी भाग पर खाल को मड़कर इसको बनाया जाता है, ठीके, कई वादियंतर जिनके आपने नाम भी नहीं सुने होंगे, तो इनको अब आप ध्यान में रखेंगे, करासिया जन जाती, इसका मुख्य व इन है, सामाननेत है, दो नगाडे, छोटा वा बड़ा, एक साथ बजाये जाते हैं, ठीके, कोई चीज एलान करनी हो, तब जो है, वो नगाडा, जो है, वो काम में लिया जाता है, तो हमने अवनदवादियंतर जो है, वह देख लिए, जो की चमडे से मड़कर बनाये जाते हैं, और अवनदवादियंतरों को हम देखते हैं कि कहीं तो हाथ की ठाप से बजाते हैं, कहीं पर डंडे से बजाते हैं, तो यहां सबसे वन नमबर पर है मंजीरा, तो मंजीरा जो है, वह किस तरीके का होता है, यहां पर देखिए, यह रहा मंजीरा, तो आपने देखा तो यहां पर कामड जाती की जो महलाएं है वह 13 ताली मृत्य करती हैं उस समय मंजीरा बजाती है पीतलवा कांसे की मिश्रित धातू का गोला कारी वादियंत्र होता है उसके बाद देखिए सैकेंड नमबर पर लेजिम वादियंत्र यह एक घन वादियंत्र है और गरासिया जंजाती जो है इसको बजाती है फिर देखें, खड़ताल, सादिक खां मांगडियार प्रसिद वादक हैं खड़ताल के, ठीक है, सादू संतों का ये वादियंत्र हैं, आपने देखा होगा, और आपने देखा होगा, पुराने जो सीरेल आते थे, उसमें जो नारत जी थे, उनके हाथ में खड़ताल होता था, जिसको वो बजा कर कहते थे नारायन नारायन ठीक है वही खड़ताल लकडी के चार टुकणों के बीच धातू के छल्ले लगा कर बनाया जाता है इसको ठीक है और खड़ताल ये रहा खड़ताल ठीक है तो इन दोनों को एक ही हात में लेकर आपस में टकरा कर इसको बजाते हैं और जो है इसकी आवाज निकलती है तो ये कैसा वादियंत्र है ये एक घंड वादियंत्र है फिर देखें थाली थाली जो है वो कांसे की बनी होती है और हातों से धाप करके इसको बजाया जाता है चरी नरत्य में इसका प्रियोग किया जाता है फिर देखें जहां जो वादि वाधियंत्र होता है और कच्छी घोडी नत्य के समय जो है इसका प्रियोग किया जाता है तो मैंने अभी आपको मंजीरे का जो है द्रश्य दिखाया था ठीके उसी के जैसा होता है बड़ा जांज फिर देखें भरनी साप के कटे हुए का इलाज करते समय भरनी वाधियंत्र क प्रियोग किया जाता है तो बहुत ज्यादा महत्वण वाधियंत्र जो है वो मैंने आपको सभी करवा दिये हैं ठीके तो तत्वाधियंत्र जिन वाधियंत्रों में तार लगा होता है तारों के माध्यम से बहुत सारे वाजे निकाली जाती है उनको तत्वाधियंत्र कहते जंतर है, सारंगी है, इकतारा, रावण हत्ता, कामायचा, भपंग, तंदूरा, रवाव, रवाज, गूजरी, ये सब ततवादियंत्र है, दूसरा हमने सुसिर वादियंत्र देखा, खूंक से बजाया जाता है, सहनाई, बांसुरी, बीन, कुंगी, मशक, बांकिया, भूंग और इसके अलावा हमने नड देखा, और मोर चंग देखा, ये सब सुसिर वादियंत्र में आ जाएंगे, उसके बाद हमने बात की, तीसरा वादियंत्र का प्रकार है, अवनद्द वादियंत्र, जो पसवों की खाल से बनाया जाता है, जैसे म्रदंग है, ढोलक भी है, और खंजरी है, चौथा घंवादियंत्र, जो धातू से बनता है, जिन में चोट या आघात करने से स्वरुत्पन होता है, तो इसमें यदि हम देखें, एक्जामपल में, तो मंजीरा है, थाली है, जांज है, खड़ताल है, ठीक है, घुंगरू है, और इसके अलावा लेजिम भी जो है, एक घंवादियंत्र है, तो इनको आप जो है, वो अच्छे से बार-बार याद करिएगा, ट्रिक जो है, वो बना कर आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है, वादियंत्रों की जो ट्रिक है, वो आप बनाईएगा, अपने तरीके से, क्योंकि खुद की जो ट्रि झाल झाल